हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का POKEMON OMEGARUBY के ब्रांड न्यू एपिसोड में। तो दोस्तों आज का एपिसोड स्टार्ट करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गाइस। मेरे और आपके वाईटी के फ्रेंड दिव्यांश सिंह गोकू का चैनल हैक हो गया है या फिर कुछ हो गया है गाइस, उनके वीडियोस डिलीट हो रहे हैं, तो उनकी प्लीज़ हेल्प कीजिए। मुझे नहीं पता कि गाइस उनके चैनल के साथ क्या हुआ, लेकिन कुछ ना कुछ हो रहा है और उनके वीडियोस डिलीट हो रहे हैं अपने आप। तो गाइस आखिर में मैं यही कहना चाहूँगा कि उनकी हेल्प कीजिए, उन्होंने अपना सेकंड चैनल स्टार्ट किया है, तो उनको प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको उनके वीडियोस अच्छे लगते थे। तो गाइस उनके सेकंड चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई बटन पर भी उनका चैनल मिल जाएगा। तो गाइस अभी बात करते हैं हमारी। तो मैंने कहा था गाइस किसी को कि हम अभी लेजेंडरी हंटिंग वाला एपिसोड लाने वाले हैं, लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, सॉरी गाइस। तो लेजेंडरी हंटिंग वाला एपिसोड तो आपको बाद में मिल जाएगा। तो फिलहाल गाइस चलिए जिम की ओर चलते हैं। तो पिछली बार गाइस हमने हमारे लेजेंडरी पोकेमॉन ग्राउडॉन को पकड़ लिया था और तो और हमने पूरे होएन और पूरी दुनिया को जलने से बचा लिया था, क्योंकि नेचर की ताकत के सामने कोई खड़ा नहीं रह सकता गाइस। इसीलिए ही मिस्टर स्टीवन ने और बहुत सारे लोगों ने कहा था कि दुनिया का अंत हो सकता है। और गाइस अभी हमें यहाँ से मिल चुका है सेबल नाइट, तो ये हमें कोई काम नहीं आ सकता क्योंकि हम सेबल नाइट को तो पकड़ने नहीं वाले, लेकिन कोई बात नहीं। तो आगे बढ़ते हैं गाइस और चलते हैं पोकेमॉन सेंटर की ओर। तो गाइस यहाँ एक दादाजी थे, तो चले दादाजी से बात कर लेते हैं, वो क्या कहते हैं देखते हैं। हेलो दादाजी।
ओह तुम हो जवान बच्चे, तुम ही हो वो जिसने सूटोपोलिस को बचाया था, नहीं पूरे होएन को बचाया था। सभी चीज़ों और सभी एफर्ट के लिए तुम्हारा बहुत बहुत thank you. मैं कसम खाता हूँ, मेरी ज़िंदगी में जितने दिन बचे हैं उससे मैं खुशी खुशी जीऊँगा। और thanks to you.
Welcome Daddu, लेकिन ये तो हमारा फ़र्ज था। तो गाइस आगे बढ़ते हैं और चलते हैं सूटोपोलिस सिटी के पोकेमॉन सेंटर में। तो गाइस पिछली बार सब लोगों ने कहा था कि मैजिकार्प को पकड़ो, मैजिकार्प को पकड़ो, मतलब कि हमें गैराडोस चाहिए, हमें गैराडोस चाहिए, आप लोगों ने ऐसा कहा था, तो इसीलिए मैंने मेरे पास मैजिकार्प रखा था। लेकिन अभी हमारे पास आ चुका है प्राइमल ग्राउडॉन। तो सभी लोगों ने मुझे कहा है कि प्लीज़ ग्राउडॉन को तुम्हारी टीम में ले लो और मैजिकार्प को पीसी में रख दो। तो गाइस मैं यही करना चाहता हूँ और अभी यही करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैं पोकीमार्ट में से बहुत सारे पोकीबॉल्स और अल्ट्रा बॉल मुझे लेने हैं, तो वो सारी शॉपिंग मैंने कर ली है गाइस। और गाइस मैंने सारी शॉपिंग कर ली है और मैं आ चुका हूँ जिम के पास और मैंने ग्राउडॉन को भी हमारी टीम में ले लिया है। तो गाइस चले चलते हैं हमारा लास्ट मैच जीतने के लिए और जोटो लीग में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो गाइस ये जिम थोड़ा अजीब लग रहा है।
तो गाइस माफ़ करना, मैं शाउट आउट देना भूल गया था, तो अभी मैंने शाउट आउट दे दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस मुझे लगता है कि ये आइस का रास्ता है, मतलब कि बर्फ़ का रास्ता है, और हम आगे क्यों बढ़ नहीं पा रहे ये मुझे समझ नहीं आ रहा गाइस। तो मैं साइकिल यूज़ नहीं कर सकता, वो तो मुझे पता है। तो चलिए फिर से चलते हैं। और ये क्या हुआ? ओके तो गाइस अभी हम नीचे आ चुके हैं, नीचे गिर चुके हैं।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो गाइस सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा कि हमारा कौन सा पोकेमोन पहले है। तो आप लोगों ने जैसे कि कहा था कि स्वैब्लू और एब्सोल को आगे ट्रेनिंग दे देना, तो गाइस मैंने स्वैब्लू को ऊपर रख दिया है, मुझे पता है कि यहाँ बैटल होने वाला है। तो चलिए गाइस बैटल करते हैं। हेलो।
बर्फ पर ग्लाइडिंग करना, वो भी सिंगल लाइन में और ग्रेसफुल लाइन में, जो ट्रेनर ये कर सकता है वो ट्रेनर ब्यूटीफुल और एलिगेंट है।
तो गाइस इसीलिए यहाँ इस जिम में बर्फ़ का रास्ता रखा गया है और ये थोड़ा पजल जैसा ही है ऐसा मुझे लग रहा है। तो इस ब्यूटी टिफनी के पास है एक गोल्डक। तो सबसे पहले उनका गोल्डक आ रहा है, तो हमारे स्वैब्लू के लिए ये मुकाबला बहुत ही मुश्किल होने वाला है गाइस, लेकिन मैं ट्राई ज़रूर करूँगा। तो सबसे पहले फ्लाई अटैक यूज़ कर लेते हैं, और उसने सबसे पहले यूज़ किया है जेन हेडबट और काफ़ी अच्छा डैमेज मिला है उसे। और गाइस अभी स्वैब्लू फ्लाई अटैक यूज़ कर रहा है, तो डैमेज तो काफ़ी अच्छा मिला जैसा कि मैंने सोचा था। और गाइस गोल्डक ने कर दिया है सोक अटैक, और सोक अटैक से हमारे स्वैब्लू को बना दिया है वाटर टाइप पोकेमोन। तो गाइस ये सोक अटैक थोड़ा अजीब है, लेकिन मुझे नहीं पता कि अटैक से गोल्डक को क्या फ़ायदा होने वाला है।
तो इस
गोल्डक यूज़ कर रहा है जेन हेडबट, तो अभी हमारा स्वैब्लू फेंटेड हो चुका है। तो मुझे लगता है कि मुझे हमारे एब्सोल को बुला लेना चाहिए। मुझे पता है कि एब्सोल डार्क टाइप पोकेमोन है और डार्क टाइप पोकेमोन के खिलाफ वाटर टाइप पोकेमोन ज़्यादा इफेक्टिव होता है, तो हमें थोड़ा डिसएडवांटेज है। लेकिन अभी हमारा एब्सोल एब्सोल नहीं रहा, मेगा एब्सोल में इवॉल्व हो चुका है, तो हमारे पास थोड़ा चांस तो है जीतने के लिए।
तो
गाइस वाटर टाइप पोकेमोन के खिलाफ मैं normal type attack slash use करना चाहूँगा। I guess अच्छा डैमेज मिलना चाहिए। और गाइस काफ़ी अच्छा डैमेज मिला है और गोल्डक को भी फेंटेड कर दिया है हमारे एब्सोल ने। और गाइस एब्सोल आ चुका है लेवल थर्टी सेवन पर, तो ये अच्छी बात है।
और
और वो साइको कट अटैक सीखना चाहता है, तो मुझे लगता है कि मुझे देखना होगा कि साइको कट एक साइकिक टाइप मूव है और ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो मैं डिटेक्ट अटैक हटा देता हूँ।
क्यों वैसे
भी हमें वो कोई काम नहीं आ रहा था। और गाइस लैटियोस आ चुका है लेवल फोर्टी टू पर और वेलोड नेक्स्ट पोकेमोन है।
तो गाइस
मुझे नहीं लगता कि हमारा एब्सोल शायद से हरा सकता है वेलोड को, लेकिन मैं सेप्टाइल को ही चुनना चाहूँगा। तो गाइस ये वन हिट के ओ अटैक है हमारे पास लीफ ब्लेड, जो है वाटर टाइप के सामने सुपर इफेक्टिव, तो इसीलिए ही मैंने हमारे सेप्टाइल को चुना था। तो गाइज मैं हमारे एब्सोल को भी चुन सकता था वेलोड को हराने के लिए, लेकिन वेलोड जितने शक्तिशाली पोकेमोन से हमारे एब्सोल को लड़ाना थोड़ा रिस्की था, इसलिए वेलोड को हराने के लिए मैंने हमारे सेप्टाइल को चुना था।
ये इस
वैसे भी हमें थोड़े एक्सपीरियंस पॉइंट्स तो मिल ही जाते हैं एक्सपी शेयर की वजह से। और गाइस माफ़ करना, थोड़ा बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है आज भी, तो गाइस उसको प्लीज़ इग्नोर करना।
तो
तो गाइस हमने ये सेकंड बैटल तो बड़ी आसानी से जीत लिया है।
Well excuse me.
तो गाइस मुझे इस ट्रेनर की बात पर से लग रहा है कि वो कहना चाहती है कि उसने अभी हार नहीं मानी है।
अब तो ये सच में स्पष्ट है कि तुम एक ट्रेनर के तौर पर कितने स्ट्रांग हो। ये मायने नहीं रखता कि तुम कितने बड़े और छोटे हो।
और गाइस इनकी आखिरी बात ने तो मेरा दिल ही जीत लिया है। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं और आगे के बैटल्स भी कर लेते हैं। तो इस वाली लड़की से भी मैंने बैटल कर लिया है और अभी मैं यहाँ सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आ चुका हूँ। तो मुझे बैटल करना है इन दोनों के साथ। तो मैंने सारे पोकेमोन को हील कर लिया है, हमारे सुपर पोशंस और रिवाइव से रिवाइव भी कर दिया है। तो चलिए इस वाली ट्रेनर से बैटल करते हैं। हेलो, क्या आप बैटल करना नहीं चाहोगे? तो गाइज मुझे नहीं लगता कि वो बैटल करना चाहती है, तो इनके साथ बैटल कर लेते हैं। तो गाइस इनके साथ मैंने बैटल कर लिया और बैटल करने के बाद हमारा स्वैबलू इवॉल्व हो रहा है। जैसा कि आप लोग चाहते थे कि हमारा स्वैबलू जल्द से जल्द अल्टारिया में इवॉल्व हो जाए और हम जल्दी से जल्दी उसे मेगा अल्टारिया में यूज़ कर सके। तो गाइस ये हमारे लिए थोड़ा लेट इवॉल्व हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, इवॉल्व हो गया, यही अच्छी बात है। और गाइस कितना ऑसम दिख रहा है हमारा अल्टारिया। तो गाइस देखते हैं कि हमारा अल्टारिया अब कौन सा नया अटैक सीखना चाहता है। प्लीज़ अल्टारिया ड्रैगन ब्रेथ सीख जाओ। ये सब लोग मुझे कह रहे थे कि तुमने सारे ड्रैगन टाइप अटैक हटा लिया है लेटियोस के पास से, तो गाइस ये लो, आपकी इच्छा पूरी हो गई। तो उस वक्त हमारे पास कोई वाटर टाइप पोकेमोन नहीं था, इसलिए मैंने लेटियोस को वाटर टाइप मूव सिखा लिए थे और ड्रैगन ब्रेथ हटा दिया था। और ड्रैगन ब्रेथ इसलिए हटाया क्योंकि उसकी पावर थोड़ी कम थी जेन हेडबट से, तो इसलिए मैंने जेन हेडबट सिखा दिया था लेटियोस को और ड्रैगन ब्रेथ फॉरगेट करा दिया था।
था
तो गाइस अभी हमारे पास आ चुका है अल्टारिया, लेकिन हमारे पास अल्टारिएट मेगा स्टोन नहीं है, तो मैं उसे लेने के लिए जा रहा हूँ गाइस।
या
तो गाइस अभी मैं इयोन फ्लूट की मदद से उड़ भी सकता हूँ हमारे लेटियोस के साथ। तो ये काफ़ी ऑसम था, मुझे काफ़ी पसंद आया। और गाइस शायद से मुझे मॉस डीप सिटी जाना होगा।
ये
मुझे मॉस डीप सिटी में एक अंकल मिलेंगे, उनसे मुझे बात करनी है और वो हमें दे देंगे अल्टारिया का मेगा स्टोन। तो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ लिलीकोव सिटी में। हमें मॉस डीप सिटी में वो अंकल नहीं मिले, तो गाइस वो मेरी मिस्टेक थी, हमें लिलीकोव सिटी में आना था और इस अंकल से बात करनी थी। तो चलिए गाइस इस अंकल से बात कर लेते हैं। और उससे पहले हमारे अल्टारिया को स्विच करके पहले रख दिया है मैंने। हेलो अंकल, प्लीज मुझे मेगा स्टोन दे दो अल्टारिया का।
नहीं।
यही है वो जगह जहाँ कॉन्टेस्ट पर्टिकुलर के ट्रेनर्स यहाँ रुकते हैं और डिस्कशन करते हैं हर रोज। हमारी फर्स्ट मीटिंग के लिए क्यों नहीं एक कॉन्टेस्ट क्विज हो जाए? कौन सा पोकेमॉन लीजिया के साथ कॉन्टेस्ट आइडल की तरह रहता है? ट्राई करो और मुझे दिखाओ।
लीजिया के पास लीजिया के पास तो शायद से अल्टारिया था।
मैंने तुम्हें इससे कम नहीं समझा था। तुम्हारी अल्टारिया काफी प्रिटी अमेजिंग दिख रही है, नहीं है? तुम इसे बना सकते हो, नहीं बना सकते क्या? या या अब तुम कर सकते हो।
तो गाइज मुझे मिल चुका है अल्टारिया का मेगास्टोन अल्टारिएट। तो चलिए चलते हैं, इस पज़ल को सॉल्व करना है गाइस। तो इस पज़ल को मैंने सॉल्व कर दिया है और अभी यहाँ सीढ़ियाँ बन चुकी है। तो पहले हम नहीं जा सकते थे, तो अभी जा सकते हैं। और ये आखिरी वाले जिम में बहुत ही डिफिकल्ट पज़ल रखा है इन लोगों ने, तो गेम डेवलपर्स की तो दाद देनी पड़ेगी। तो गाइस अभी चलते हैं और जल्दी से जल्दी इस वाला पज़ल भी सॉल्व कर देते हैं। तो गाइस इस वाले पज़ल को भी मैं सॉल्व करने के बाद आपसे मिलता हूँ। तो मुझे यहाँ ऐसे जाना होगा। तो गाइस इसमें आप एक ही बार पैर रख सकते हैं, दूसरी बार पैर रखेंगे तो वो बर्फ़ टूट जाएगा और आप नीचे गिर जाएंगे। तो गाइस ऐसे तरीके से आप ये पज़ल सॉल्व कर सकते हैं और मैंने भी बड़ी शांति से ऐसे ही ये पज़ल सॉल्व किया है। तो आगे एक और बहुत ही बड़ा पज़ल है। तो गाइस आपको दिखाने के लिए ये पज़ल मैं लाइव आपके सामने सॉल्व करने वाला हूँ। तो पहले यहाँ से चलते हैं। ओके, अभी ऊपर चलते हैं। तो गाइस कुछ इस तरह मैंने पज़ल का पहला राउंड सॉल्व कर दिया है, मतलब कि थोड़ा पज़ल सॉल्व कर दिया है पच्चीस परसेंट। तो अभी पूरा पज़ल सॉल्व करने के बाद मिलता हूँ गाइस। तो गाइस ये पज़ल सॉल्व हो चुका है। तो चलिए वेल से बैटल करते हैं। लेकिन गाइस उससे पहले मैंने हमारे सारे पोकेमोन को हील कर लिया है। तो चलिए बैटल करते हैं वेलेस के साथ हमारा लास्ट जिम बैच जीतने के लिए।
मुझे अपने आप को फॉर्मली इंट्रोड्यूस करने के लिए अलाउ करो। मैं वेलेस हूँ, मैं हूँ सुटोपोलिस सिटी का जिम लीडर।
हूँ
तुम में कुछ तो है, तुम्हारे व्यवहार में कुछ तो अलग है। मुझे लगता है मैंने अपने आप को तुम में सेंस कर लिया है। केव ऑफ ओरिजिन में क्या हुआ था और तुम वहाँ क्या कर रहे थे। हमारा अपकमिंग बैटल ये सब कुछ क्लियर कर देगा। अब मुझे दिखाओ, दिखाओ तुम्हारा पावर जो तुम्हारे पोकेमोन के साथ रहता है।
ठीक है, अभी दिखा देता हूँ। जिम बैटल स्टार्ट कर दीजिए।
और मैं इस टर्न में तुम्हें प्रेजेंट करूंगा पानी में होने वाला इल्यूजन्स का परफॉर्मेंस।
मेरे और मेरे POKEMON की ओर से।
ओके गाइस, तो चलिए अभी बैटल स्टार्ट होने वाला है, तो एक घमासान बैटल के लिए रेडी हो जाइए। नहीं, इतना भी घमासान नहीं, लेकिन मैं बहुत ही अच्छा बैटल करना चाहता हूँ गाइस। और माफ़ कर देना गाइस, मैं इस बैटल में हमारे ग्राउडॉन को यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि ये जिम वाटर टाइप है, तो सॉरी गाइस, माफ़ कर देना। तो वेलेस की सबसे पहली POKEMON है लव डिस्क, तो उसे हराने के लिए मैं हमारे अल्टारिया को यूज़ करना चाहूँगा। और हमारा अल्टारिया बन चुका है मेगा अल्टारिया। तो गाइस मैं सबसे पहले राउंड अटैक यूज़ करना चाहूँगा, क्योंकि मैं जब जिम ट्रेनिंग कर रहा था तब मैंने देखा था कि राउंड अटैक का डैमेज हमें काफ़ी अच्छा मिल रहा है, तो राउंड अटैक करके ही हम जीत सकते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। अरे गाइस, हमारा अल्टारिया स्वीट की इसकी वजह से कंफ्यूज हो चुका है। प्लीज अल्टारिया, कंफ्यूजन में से बाहर आ जाओ। नहीं आ रहा गाइस हमारा अल्टारिया, और हमारा अल्टारिया अपने आप पर अटैक कर रहा है और खुद को हर्ट कर रहा है। लेकिन प्लीज़ अल्टारिया, अपने कंफ्यूजन में से बाहर आ जाओ और उस पर अटैक करो। यस, ये हुई ना बात अल्टारिया। तो देखते हैं राउंड अटैक का हमें कितना डैमेज मिलता है। तो जैसा कि मैंने सोचा था, लव डिस्क हमारी अल्टारिया की हेल्प से हार चुकी है। तो आगे देखते हैं कि कौन सा POKEMON आता है। और अल्टारिया आ चुका है लेवल थर्टी सिक्स पर, आगे आ रहा है माइलोटिक। तो माइलोटिक को हराने के लिए हमारे एब्सोल को चुनना एक बेवकूफ़ी है, लेकिन मैं यूज़ करना चाहूँगा और ट्राई करना ज़रूर चाहूँगा। वो कहते हैं ना, try and try, you will get success one day. तो गाइज माइलोटिक ने यूज़ कर लिया है हाइड्रो पंप, और ये एब्सोल के लिए अच्छा नहीं है। एब्सोल प्लीज़ फेंटेड मत होना। ओके गाइज, तो एब्सोल फेंटेड नहीं हुआ, उसकी सिर्फ थ्री एच पी बची है।
तो
मुझे लगता है कि वैसे भी वो फेंटेड होने वाला है, तो स्लैश अटैक यूज़ कर लेते हैं, शायद से वो कर ले। तो गाइस अच्छा हुआ स्लैश अटैक कर लिया हमने, क्योंकि माइलोटिक का हाइड्रो पंप अटैक मिस हो गया था।
तो
अब मुझे लगता है कि हमें एब्सोल को फेंटेड नहीं होना देना चाहिए। तो मैंने बुला लिया है हमारे लैटियोस को, और माइलोटिक ने यूज़ किया है हाइड्रो पंप। तो हाइड्रो पंप का तो डैमेज उसे अच्छा नहीं मिलेगा क्योंकि हमारा लैटियोस वाटर टाइप भी है। तो मैं यूज़ करना चाहूँगा जेन हेडबट। I wish कि हमें अच्छा डैमेज मिले। और माइलोटिक इससे भी अच्छा दिखता है, लेकिन नहीं पता इस गेम में क्या पंगा है, सारे water type Pokemon white colour के दिखते हैं। तो गाइज ये माइलोटिक बड़ी चालाक है, इस माइलोटिक ने यूज़ कर लिया था रिकवर अटैक। तो मैंने सोचा कि लस्टर पर्ज अटैक कर देते हैं, लेकिन गाइस उससे भी माइलोटिक फेंटेड नहीं हुआ और फिर से रिकवर यूज़ कर लिया है और फिर से उसने अपनी हेल्थ बढ़ा ली है।
लेकिन वैसे
वैसे तो हमारे लेटियोस को रिकवर अटैक भी आता था, बहुत पहले की बात है। लेटियोस प्लीज़ आइस बीम से बच सकते हो तुम, प्लीज़ लेटियोस।
ओके
ओके लेटियोस बाल बाल बच गया, लेकिन अभी हमें कोई अच्छा अटैक करना होगा जैसे कि जेन हेडबट। लेकिन गाइस जेन हेडबट से भी माइलोटिक फेंटेड नहीं हुआ और फिर से रिकवर यूज़ कर लिया। गाइस इस माइलोटिक ने बड़ा परेशान किया है मुझे आज। तो गाइस एक और बार जेन हेडबट यूज़ कर लेते हैं क्योंकि लस्टर पर्ज का तो ज़्यादा डैमेज नहीं मिल रहा हमें।
और आइस बीम यूज़ कर ली है माइलोटिक ने, तो अभी तो लैटियोस लैटियोस फेंटेड हो चुका है, लेकिन उसने अपना काम कर लिया है।
तो
तो बुला लेते हैं हमारे सेप्टाइल को ताकि माइलोटिक बड़ी आसानी से हार सके। सेप्टाइल लीफ ब्लेड यूज़ करो और हरा दो इस माइलोटिक को। यस that's my boy, तुमने हमारे लैटियोस का बदला ले लिया है, अच्छी बात है।
तुम
और गाइस अभी हमारा एप्सोल आ चुका है लेवल थर्टी नाइन पर और सीलियो आ रहा है। तो मैं हमारे पिकाचू को बुलाना चाहूँगा, मतलब कि हमारी पिकाचू को बुलाना चाहूँगा। हमारी पिकाचू कुछ भी कर सकती है और वो एक ही अटैक में सीलियो को हरा सकती है।
है
लेकिन मुझे बहुत ही अजीब लग रहा है हमारी पिकाचू हमारी पिकाचू बोलना, तो मैं तो हमारा पिकाचू ही बोलना चाहूँगा गाइस। और ग्राउडॉन आ चुका है लेवल फोर्टी सिक्स पर, तो विशकेश आ रहा है, तो विशकेश को भी शायद से हमारा पिकाचू हरा सकता है।
और
और विशकेश पर भी थंडरबोल्ट शायद से काम कर जाए, तो विशकेश पर थंडरबोल्ट काम नहीं कर रहा क्योंकि वो ग्राउंड टाइप और वाटर टाइप दोनों टाइप का है।
और
और हमारी पिकाचू फेंटेड हो चुकी है। तो अभी मैं बुलाना चाहूँगा हमारे अल्टारिया को, क्योंकि अल्टारिया हरा सकता है राउंड अटैक से, लेकिन मुझे नहीं लगता कि थोड़ा अच्छा डैमेज मिलेगा क्योंकि वो ग्राउंड टाइप भी है। तो जैसा कि मैंने सोचा था डैमेज कम मिला है। और विशकेश ने यूज़ किया है मड स्पॉट, लेकिन उससे हमें कुछ नहीं होने वाला। तो मैं ये अभी यूज़ करना चाहूँगा ड्रैगन ब्रेथ अटैक, जो कि मेरा और आपका फेवरेट अटैक है, और इससे विशकेश पैरालाइज हो चुका है, तो ये अच्छी बात है। लेकिन फिर भी उसने अर्थक्वेक अटैक किया है। अल्टारिया ये तुम कर सकते हो। ओके, तो एक और बार ड्रैगन ब्रेथ अटैक यूज़ कर लेते हैं। तो ड्रैगन ब्रेथ अटैक से बहुत ही अच्छा डैमेज मिला है।
और
और विशकेश ने एक और बार अर्थक्वेक अटैक कर लिया है, तो हमारा अल्टारिया फेंटेड हो चुका है। ये अच्छी बात नहीं है, लेकिन उसने काम कर दिया है अपना। तो बुला लेते हैं हमारे सेप्टाइल को, क्योंकि अभी सेप्टाइल ही एक ही अटैक में सबको हरा सकता है।
और
ऑब्वियसली वो अटैक है लीफ ब्लेड। तो गाइज आप सोच रहे होंगे कि मैंने सेप्टाइल को क्यों डिग अटैक सिखाया।
तो
आंसर ये है गाइज कि डिग अटैक आगे हमें बहुत ही काम आ सकता है लेजेंडरी पोकेमोन्स को पकड़ने के लिए।
तो
तो अगला पोकेमोन है सी किंग। सी किंग को भी हमारा सेप्टाइल बड़ी आसानी से लीफ ब्लेड से हरा सकता है और ये लास्ट पोकेमोन है। तो गाइज मैं ग्राउडॉन को यूज़ करना चाहता था, लेकिन मजबूरन मैं यूज़ नहीं कर पाया, वेरी सॉरी गाइस।
लेकिन लेकिन
लेकिन आगे हमें बहुत सारे बैटल करना है, तभी हम यूज़ कर लेंगे हमारे ग्राउडॉन को। तो हमारा सेप्टाइल हो चुका है लेवल तिरेपन तक। और गाइस हमें मिलने वाला है हमारा लास्ट बैच जोटो लीग में पार्टिसिपेट करने के लिए। Bravo D J, bravo champion champion.
अरे बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो, तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
तो गाइस देखते हैं वेलेस क्या कहते हैं।
अब ट्रेनर के तौर पर मैंने तुम्हारी ऑथेंटिसिटी और मैग्निफिसेंस को पहचान लिया है।
मुझे
मुझे तुमसे और तुम्हारे पोकेमोन से मिलने में बहुत मजा आया और मुझे बहुत खुशी मिली। तुमने अपने आप को प्रूव कर दिया कि तुम रेन बैच के लायक, इसे स्वीकार करो।
हो।
ये बैच तुम्हारे पास होने से तुम्हारे सारे पोकेमोन तुम्हारी बात मानेंगे और तुम्हारी कमांड भी सुनेंगे।
Okay thank you so much. तो गाइज अभी हमें मिल चुका है हमारा लास्ट बैच हमारी जोटो लीग में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो ये रेन बैच काफ़ी ऑसम दिख रहा है गाइज।
तो गाइस देखते हैं हमें कौन सा टी एम और एच एम मिलने वाला है।
और तुम ये बैटल कभी नहीं भूलोगे जो हमने किया था।
जी हाँ, सच बात है।
यहाँ
तो गाइस हमें मिल चुका है H M zero five waterfall, जो हमें बहुत ही काम आ सकता है आगे। तो मुझे पता है इसका क्या यूज़ हो सकता है, तो ये बात तो आप ना ही बताएं तो अच्छी बात है। तो गाइस आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से लिख देना। और गाइस ये अटैक समटाइम्स फ्लिंच भी कर सकता है सामने वाले पोकेमॉन को, और हमारे पास रेन बैज आ गया है तो ये अटैक अभी हम यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो आगे क्या कहते हैं देखते हैं।
अब बहुत सारे रास्ते तुम्हारे लिए खुल चुके हैं। एक रास्ता तुम्हें ले जाएगा पोकेमॉन लीग की ओर। ये गोल सारे होएन के ट्रेनर्स के पास होते हैं जिन्होंने अपने पूरे आठ जिम बैजेस कलेक्ट कर लिए हो।
हैं।
अगर तुम वो रास्ता चुनते हो तो तुम्हें खुद से रास्ता ढूंढना ही पड़ेगा उस आइलैंड का जो होएन से सबसे दूर है, और उस आइलैंड का नाम है एवरग्रैंड। लेकिन अगर तुम दूसरे रास्ते पर चलते हो तो तुम्हें तुम्हारे पोकेमॉन को ट्रेनिंग देनी होगी और तुम्हारा पोकेडेक्स कंप्लीट करना होगा।
मेरे ख्याल से तो दूसरा रास्ता अच्छा है।
कई लोग मुझसे कहते हैं कि प्रोफेसर बर्च जो कि लिटिल रूट टाउन में रहते हैं, उन्होंने कई सारे पावरफुल पोकेडेक्स बना रखे हैं। उनको विजिट करो, नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करो। और मुझे एक डाउट है कि तुम्हें और डाइवर्स पोकेमॉन एनकाउंटर होने वाले हैं जो पहले तुमने कभी नहीं देखे होंगे। मुझे लगता है तुम्हारा ब्राइट फ्यूचर तुम्हारी राह देख रहा है। तुम कोई भी रास्ता चुन सकते हो।
तो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप सभी को नेक्स्ट एपिसोड में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और अगर वीडियो अच्छा ना लगा हो तो माफ़ कर देना गाइज। मिलते हैं आप सभी को नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks for watching.